नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों और सरकार के बीच शनिवार को पाँचवें दौर की बातचीत बेनतीजा रही। अगले दौर की बैठक अब 9 दिसंबर को होगी। बैठक के बाद केंद्रीय कृषि मंत्री ने कहा कि एमएसपी जारी रहेगी, इस पर कोई खतरा नहीं है, इसलिए किसी प्रकार की शंका करना बेबुनियाद है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों के साथ बैठक के बाद कहा कि आज किसान संगठनों के प्रतिनिधियों से पाँचवें दौर की बैठक काफ़ी अच्छे माहौल में हुए। कुछ विषयों पर पुनः अब 9 दिसंबर को बैठक होगी। झारखंड के सभी जिला में बनेगा एक एक डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से जूझ रहे झारखंड राज्य के बच्चों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, राज्य के 24 जिलों में डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर बनने वाला है। पहले चरण में राज्य के जमशेदपुर, देवघर, रांची, खूंटी, पलामू, चाईबासा व हजारीबाग में इसकी शुरुआत होगी। बता दें, कोरोना से पूर्व नेशनल हेल्थ मिशन अंतर्गत संचालित राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के आला अधिकारियों से हुई एक बैठक में झारखंड के नोडल अफसर ने कुल 24 जिलों में डीआईईसी सेंटर बनाने का प्रस्ताव रखा था। 6 दिसंबर को रेल रोड चक्का जाम की पूर्व संध्या पर मशाल जुलूस। केंद्र सरकार से सरना आदिवासी धर्म कोड को लागू करने की मांग को लेकर पूर्व निर्धारित रेल रोड चक्का जाम की पूर्व संध्या पर रांची में सरना समितियों ने मशाल जुलूस निकालकर विरोध जताया। बता दें, सरना आदिवासी धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर विभिन्न सरना समितियों ने 6 दिसंबर 2020 को रेल रोड चक्का जाम करने का निर्णय लिया था। इसी के आलोक में शुक्रवार 5 दिसंबर की संध्या रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर मशाल जुलूस निकाला। दो साल में लाखों नौकरी का वादा, पर पहले साल कोई बहाली नहीं। सरकार में मुख्य भूमिका निभा रहे झारखंड मुक्ति मोर्चा ने विधानसभा चुनाव के दौरान सरकार बनने के दो साल के अंदर विभिन्न खाली पड़े सरकारी पदों पर लाखों झारखंडी युवाओं को नौकरी देने की घोषणा की थी, लेकिन दो साल में पहले साल राज्य में तृतीय श्रेणी के पदों पर एक भी नई बहाली नहीं हुई। पार्टी ने नौकरी नहीं देने पर बेरोजगारी भत्ता देने का भी वादा किया था। नौकरियाँ देने की घोषणा सरकार में शामिल दूसरे दल कांग्रेस और राजद ने भी की थी। बता दें, राजद ने प्रति साल पचास हजार रोजगार के नए पद सृजन करने के वादे किए थे। ये सारे विकल्प अभी कागजी घोषणा पर ही है। बता दें, राज्य में तृतीय श्रेणी के पदों पर बहाली की जिम्मेदारी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की है। मौसम विभाग के अनुसार रांची में अगले पाँच दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा, मगर रात में कनकनी बढ़ने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि झारखंड के मौसम में अगले पाँच दिनों का कोई खास बदलाव की संभावना नहीं है। राज्य में अधिकतम तापमान 27 से 30 डिग्री और न्यूनतम तापमान 10 से 13 डिग्री के बीच रहेगा, मगर बीच-बीच में हल्की हवा की वजह से कनकनी बढ़ेगी।
पीएलएफआई के नाम पर पोस्टरबाजी मामले में खूंटी में छापेमारी। तुपुदाना ओपी क्षेत्र के हरदांग चौक स्थित लोजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र प्रधान के बंद पड़े वाटर प्लांट के गेट पर पीएलएफआई के नाम पर पोस्टरबाजी मामले में पुलिस ने पूरी रात खूंटी के अलग अलग इलाकों में छापेमारी की। इस दौरान पुलिस को कोई सुराग हाथ नहीं लगा। बता दें, पुलिस पोस्टरबाजी करने वालों की तलाश में ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है। हर प्रमंडल में एक सरकारी सीबीएसई स्कूल 2021 से शुरू होगा। राज्य के सभी पाँचों प्रमंडलों में एक एक सरकारी स्कूल को 2021-22 के नए शैक्षणिक सत्र से सीबीएसई की मान्यता दिलाई जाएगी और उसमें पढ़ाई शुरू की जाएगी। वहीं नए सत्र से किसी भी स्कूली बच्चों को पुरानी किताबें नहीं दी जाएगी, सभी के लिए नई किताबें छपाई की जाएगी। बता दें, इसके अलावा में स्कूली बच्चों को कॉपी खरीदने के लिए राशि की जगह जेलों में बंद कैदियों द्वारा तैयार की गई कॉपियां उपलब्ध कराई जाएगी। प्रवासी श्रमिकों को कौशल प्रशिक्षण देने के लिए तीन कार्यक्रम तैयार। कोरोना महामारी की वजह से लागू लॉकडाउन में झारखंड वापस लौटे तीन लाख ग्यारह हजार में से दो लाख तिरपन हजार प्रवासी मजदूरों से संपर्क किया गया है, ताकि उन्हें उनकी इच्छा के अनुसार झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी की ओर से उपलब्ध कार्यक्रम के तहत प्रशिक्षण दिया जा सके। बता दें, प्रशिक्षण कार्यक्रम की जानकारी लेने के लिए मिशन निदेशक सह मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी सुनील कुमार ने शुक्रवार को सीता कंपाउंड मेन रोड स्थित मिशन के कॉल सेंटर का निरीक्षण किया। झारखंड में एक सौ छियानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दस हजार एक सौ छियासी है, जबकि एक लाख सात हजार तीन सौ बासठ लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ उनासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे लाख चौवालीस हजार पाँच सौ उनतीस है, जबकि नब्बे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ छियालीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चालीस हजार दो सौ सोलह की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छत्तीस हजार दस मिले हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख दो हजार चार है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस अठारह सौ पैंतालीस है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची सात सौ चौवालीस, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छियासी, बोकारो संतानवे, धनबाद नब्बे, हजारीबाग इकसठ, सरायकेला तिरपन, रामगढ़ उनचास, गुमला सैंतालीस, लोहरदगा चौवालीस, देवघर चालीस, साहेबगंज चालीस, पलामू छत्तीस, खूंटी तैंतीस, चतरा इकतीस, पश्चिमी सिंहभूम इकतीस, दुमका तीस, सिमडेगा अट्ठाईस, गढ़वा चौबीस, लातेहार उन्नीस, कोडरमा अठारह, जामताड़ा सत्रह, गिरिडीह ग्यारह, गोड्डा दस, पाकुड़ छः मरीज एक्टिव हैं। साइबर ठगी का नया तरीका, बहत्तर सौ रुपये में बेच रहे हैं जीन। झारखंड में जामताड़ा के बाद जमशेदपुर साइबर क्राइम का नया ठिकाना बन गया है। बता दें, ये ठग वित्तीय लेन देन में तमाम सुरक्षा उपयोग में सेंध लगा साइबर सुरक्षा के सभी उपयोग को धाता बता रहे हैं। इन दिनों साइबर ठगों ने भूत प्रेत और धन कमाने का लालच देकर लोगों को अपना शिकार बनाना शुरू कर दिए हैं। साइबर ठग बहत्तर सौ रुपये में जीन बेच रहे हैं। लोगों को यह कहकर झांसा में ले रहे हैं कि जीन को खुश करके आप शीघ्र ही धनवान बन सकते हैं।
रांची रेलवे स्टेशन पर 24 घंटा उपलब्ध होगी एंबुलेंस सेवा। रांची रेलवे स्टेशन पर अब 24 घंटे एंबुलेंस सेवा उपलब्ध रहेगी। शनिवार को रांची रेलवे स्टेशन परिसर में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के डीजीएम प्रमोद रंजन ने रेलवे को एंबुलेंस हैंड ओवर किया। इस दौरान रांची डीआरएम, रांची डीआरडीए निदेशक, सिविल सर्जन रांची एवं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के संबंधित अधिकारी उपस्थित थे। गुमला में वन पट्टा का वितरण 29 दिसंबर को। वन अधिकार अधिनियम के तहत नए वन पट्टा सृजन के लिए शनिवार को सीओ नरेश कुमार मुंडा की अध्यक्षता में हुई। इसमें सभी ग्राम प्रधान, ग्राम वन अधिकार समिति के अध्यक्ष और सचिव सम्मिलित हुए। बैठक में निर्णय के अनुसार प्रखंड के सभी राजस्व ग्राम ने ग्राम सभा 6 दिसंबर करने का निर्देश दिया गया। सभा में दावा पत्र प्राप्त कर सभी अनुलग्नक के साथ अभिलेख तैयार कर अंचल कार्यालय में 7 दिसंबर को जमा करने को कहा गया है। 7 से 9 दिसंबर तक दवा का स्थलीय जांच वन विभाग और अंचल कार्यालय द्वारा किया जाएगा। सही पाए गए दवा पत्र को अनुमंडल कार्यालय गुमला को भेजा जाएगा। वहीं आगामी 29 दिसंबर 2020 को जिला मुख्यालय में लाभुकों के बीच वन पट्टा का वितरण किया जाएगा। गुमला एसपी ने नक्सलियों के परिजनों से मिलकर आत्मसमर्पण के लिए किया प्रेरित। गुमला के एसपी हरदीप ने शनिवार को एक सराहनीय पहल करते हुए प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के इनामी कमांडर बुद्धेश्वर उरांव और रंथू उरांव के घर जाकर उनके परिजनों से मुलाकात की। उन्होंने परिजनों को बुद्धेश्वर उरांव व रंथू उरांव को आत्मसमर्पण के लिए समझाने के लिए प्रेरित किया। गिरिडीह में पहले फेज में ग्यारह हजार को वैक्सीन लगाने की तैयारी। कोविड 19 की वैक्सीनेशन को लेकर पीएम मोदी ने देशवासियों के बीच स्पष्ट कर दिया है कि वैज्ञानिकों के द्वारा हरी झंडी मिलने के बाद कोरोना का देशव्यापी टीकाकरण अभियान शुरू हो जाए। बता दें, प्रथम चरण में हेल्थ चेकर्स के अलावा सीनियर सिटीजन और असाध्य रोगियों को प्राथमिकता देने की योजना है। पीएम मोदी के आह्वान के बाद झारखंड के गिरिडीह जिले का स्वास्थ्य विभाग भी प्राथमिकता के आधार पर वैक्सीन लगाने वालों की सूची तैयार करने में जुटा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों की माने तो गिरिडीह जिले में करीब ग्यारह हजार वैसे कोरोना योद्धाओं को वैक्सीन दिया जाएगा, जो लगातार आठ महीने से कोरोना संक्रमित के लिए काम कर रहे हैं। रविंद्रनाथ ने पत्नी के साथ बाबा मंदिर में पूजा अर्चना की। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो अपनी पत्नी के साथ बैद्यनाथ धाम देवघर पहुंचे और बाबा का विधि विधान से पूजा अर्चना की। इस दौरान मौके पर उनके पारिवारिक पुरोहित ने अध्यक्ष को विधि विधान के साथ बाबा बैद्यनाथ का पूजा अर्चना और जलार्पण कराया। मौके पर विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि जिस प्रकार हम लोग अभी कोरोना काल में बहुत कठिनाई दौर से गुजर रहे हैं, बाबा से प्रार्थना किया है कि राज्य और देश सहित पूरे विश्व से इस बीमारी का खात्मा करे।
झारखंड स्टेट बार काउंसिल के पूर्व अध्यक्ष प्रेमचंद्र का निधन। झारखंड स्टेट बार काउंसिल के पूर्व अध्यक्ष व वरीय अधिवक्ता प्रेमचंद्र त्रिपाठी का शनिवार सुबह निधन हो गया। बता दें, त्रिपाठी को हृदय संबंधी बीमारी थी। परिजनों ने बताया कि प्रेमचंद्र त्रिपाठी का पार्थिव शरीर अंतिम दर्शन के लिए उनके चटकपुर नामकुम स्थित आवास पर ले लाया जाएगा। पिछले वर्ग के मुसलमानों को 10 प्रतिशत आरक्षण दे सरकार। मोमिन कॉन्फ्रेंस जिला कमेटी ने पिछले वर्ग के अंतर्गत आने वाले मोमिनों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने, बीसी वन व बीसी टू के मुसलमानों को सीएनटी एसपीटी एक्ट के दायरे में लाने की मांग उठाई है। इसको लेकर कमेटी का प्रतिनिधिमंडल ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात की। अनुबंध शिक्षक ग्रामीण विकास मंत्री से मिले। रांची विश्वविद्यालय सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ का एक प्रतिनिधिमंडल शनिवार को संघ के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश किरण के नेतृत्व में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने घंटी आधारित अनुबंध सहायक प्राध्यापकों को प्रत्येक माह एक निश्चित मासिक मानदेय देने की मांग की। बता दें, मंत्री ने आश्वस्त किया कि वह जल्द ही इस विषय को लेकर राज्य के मुख्यमंत्री से मिलेंगे और इस समस्या का समाधान करने की कोशिश करेंगे। होटल संचालकों ने लीज रेंट माफ करने को कहा। पर्यटन विभाग के तहत संचालित होने वाले होटल के संचालक कोरोना के कारण हुए नुकसान से हताहत हैं। बता दें, होटल संचालकों ने पूरे साल हुए नुकसान का हवाला देते हुए विभाग से लीज रेंट माफ करने का आग्रह किया है। पर्यटन विभाग के पास कुल तैंतालीस होटल हैं, जिनमें तेरह होटल का संचालन झारखंड पर्यटन विकास निगम करता है। बाकी तीस होटल लीज पर चलते हैं। बता दें, लीज पर होटलों का संचालन करने वाले मालिकों ने जेटीडीसी को इस वित्तीय वर्ष का रेंट माफ करने के लिए आवेदन दिया है। आरटीई के तहत नामांकन में रुचि नहीं ले रहे निजी स्कूल। शिक्षा के अधिकार कानून के तहत निजी स्कूलों में आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों का नामांकन नहीं हो रहा है। बता दें, निजी स्कूल प्रबंधन इसमें रुचि नहीं दिखा रहे हैं। यह दावा एसोसिएशन फॉर परिवर्तन ऑफ नेशन के अध्यक्ष हसन अल बन्ना ने किया है। वह शनिवार को पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने बताया कि सूचना के अधिकार के तहत मिली जानकारी के अनुसार रांची के निजी स्कूलों में वर्ष 2019-20 में शिक्षा के अधिकार के तहत नामांकन के लिए प्राप्त आवेदनों में नवासी प्रतिशत आवेदन खारिज कर दिए। कृषि कानून के खिलाफ धरना प्रदर्शन। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के आह्वान पर जिला मुख्यालय सहित विभिन्न प्रखंड मुख्यालयों में शनिवार को केंद्र सरकार के नए कृषि कानून के खिलाफ एवं किसान आंदोलन के समर्थन में कांग्रेस पार्टी ने एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान कांग्रेस के कार्यकर्ता ने नए कृषि कानून को किसान विरोधी बताते हुए केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की। साथ ही कांग्रेस के नेताओं ने वीडियो के माध्यम से राष्ट्रपति के नाम एक मांग पत्र भी सौंपा है। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, ठंड को देखते हुए गरीब परिवारों के बीच कंबल वितरण किया जाएगा, जिसमें आप भी सहयोग कर सकते हैं। अतः आप न्यूनतम राशि दस रुपये से लेकर अपनी इच्छा शक्ति के अनुसार सहयोग करें। सहयोग राशि आप Google pay और Phone pe दोनों माध्यम से बयासी अंठानवे चौंतीस अठारह ग्यारह, बयासी अंठानवे चौंतीस अठारह ग्यारह नंबर पर कर सकते हैं। आपका दस रुपये का सहयोग राशि किसी गरीब परिवार को ठंड से बचा सकता है। अतः आपसे अनुरोध है, सहयोग राशि देने में बढ़ चढ़कर भाग ले और अपने आसपास के लोगों को भी न्यूनतम राशि दस रुपये देने को प्रेरित करें। यदि आप चाहे तो आपका सहयोग राशि का घोषणा भी किया जाएगा। तो गरीबों के लिए कम से कम दस रुपये का सहयोग अवश्य करें। धन्यवाद।